Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create documents and insert documents using Mongoose in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on MongoDB tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर। गाइस आज मेरा ट्वेल्थ वीडियो होने जा रहा है एंड अभी तक अगर आपने बाकी के प्रीवियसली वीडियोस को चेकआउट नहीं किए, आपको जब भी फ्री टाइम मिलेगा गाइस जरूर चेकआउट कीजिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट गाइस, तो सबसे पहले आपको ये बताना चाहूंगा अभी तक हमने क्या क्या देखा अपने इस सीरीज में, mongoose के सीरीज में, राइट। हमने देखा हमें mongoose कैसे इंस्टॉल करना है, उसको किस तरीके से रिक्वायर करना है, कैसे अपने डेटाबेस के साथ हमें उसको कनेक्ट करवाना है एंड डेटाबेस का नाम भी हम बहुत इजीली Create करवा सकते हैं, एक न्यू डेटाबेस Create करवा सकते हैं। एंड then हमने ये देखा कि अगर हम डेटाबेस Create करते हैं तो उसके अंदर ऑब्वियसली कलेक्शंस होंगे, उस कलेक्शंस के अंदर डॉक्यूमेंट्स होंगे, तो उस डॉक्यूमेंट्स को हमें डिफाइन करना रहता है, उसका स्ट्रक्चर क्या होगा वो हमने डिफाइन किया with the help of schema, जो कि बाय डिफॉल्ट mongoose के अंदर रहता है। And now guys with the help of schema हमने हमारा एक न्यू कलेक्शंस Create किया इनसाइड और डेटाबेस जिसका नाम है Thapa Technical चैनल, एंड वो हमने बहुत ईजिली इस तरीके से Create किया। एंड हमने ये समझा कि जब भी हम कलेक्शन का नाम लिखते हैं inside a mongoose dot model के अंदर, so it should be a singular and behind the scene जब हम इसको रन करेंगे तो वो प्लूरल में कन्वर्ट हो जाता है एंड ये कैपिटल केस होना चाहिए, बेसिकली पास्कल कन्वेंशन हम इसको बोलते हैं, ठीक है। It should be a capital क्योंकि ये आपका एक क्लास की तरह वर्क कर रहा है। Now guys we need to create a document, we need to create a document और इंसर्ट और, और बेसिकली आप कह सकते हो इंसर्ट अ डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब वो हम कैसे कर सकते हो, देखो guys it's super duper easy. ये जो प्लेलिस्ट है इसको मैं कॉपी करता हूँ। सबसे पहले गाइस हम देखो करने के बहुत सारे तरीके, लेकिन मैं आपको बेस्ट तरीका बताता हूँ यूजिंग अ सिंक अवेट, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, मैं सबसे पहले तो सिंपली इस तरीके से चलता हूँ एंड यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखो किस तरीके से। तो सिंपली मैं लिखूंगा कॉन्स्ट, ठीक है। ये मेरा गाइस क्या होगा, मेरा डॉक्यूमेंट का नाम है simply and that is React playlist, ठीक है। एंड ये मैं again camel case convention use कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मैं चलूंगा न्यू, ये मेरा प्लेलिस्ट, ये जो मेरा क्लास है उसकी मदद से मैंने एक न्यू इंस्टेंस Create की ऑब्जेक्ट एंड आप कह सकते हो बेसिकली अब ये मेरा एक पहला डॉक्यूमेंट होने जा रहा है रिएक्ट प्लेलिस्ट। पहला डॉक्यूमेंट का मतलब ये कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये ये मेरा एक फर्स्ट डॉक्यूमेंट, ये मेरा सेकंड डॉक्यूमेंट, ये मेरा थर्ड डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा पहला डॉक्यूमेंट मुझे इंसर्ट करना है। So guys you need to write a parenthesis and then a curly braces. अब यहाँ पे आप, आप लिखिए, मैंने ऑलरेडी स्कीमा सेट कर ही चुका है, इसको डिटो में कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। नाउ ये जो टाइप ये सब जो कुछ है इसको हटा के यहाँ पे मैं नाम लिख देता हूँ इस तरीके से रिएक्ट जेएस, ठीक है, सिंपल, ऑलराइट। अब ये जो मेरा कोर्स का टाइप है, मेरा कोर्स क्या है, ये फ्रंट एंड है, ये फ्रंट एंड। ये जो मेरे वीडियोस के नंबर है, ये गाइस 80 प्लस है तो 80 लिख दिया। ऑथर कौन है, ऑब्वियसली Thapa Technical, सो थापा एक्टिव क्या है? ऑब्वियसली एक्टिव है यार, you know course active है ये। और ये जो डेट है आप देख सकते हो, डेट में मैंने डिफॉल्ट वैल्यू दे रखा है। इनकेस अगर मैं डेट की वैल्यू ना भी लिखूं तो भी गाइस मुझे एरर नहीं आने वाला, क्योंकि इसको मैंने एक डिफॉल्ट वैल्यू सेट कर चुका है, है कि नहीं। तो ये भी एक तरीके से वैलिडेशन का काम कर रहा हूँ। This is it, इसकी नीड नहीं है। सो गाइस हमने हमारा सिंपली you know आप कह सकते हो कि हमने हमारा पहला डॉक्यूमेंट Create कर लिया एंड कितनी इजीली Create किया। एंड गाइस आप देख सकते हो नाउ जब हम इस तरीके से अपना डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर डिफाइन कर देते तो हम बहुत ईजिली, क्योंकि हमें खुद पता चल रहा है कि हमें क्या लिखना है क्या नहीं लिखना था उसमें। सिंपल। नाउ अब आपको क्या करना है, इसको सिर्फ सेव करना है, ठीक है। सो मुझे क्या करना है, रिएक्ट प्लेलिस्ट पे मैं चलता हूँ, डॉट सेव मेथड। मैं आपको एकदम सिंपलेस्ट वर्जन दिखा रहा हूँ। This is it, control S save. अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। अभी गाइस मैं सबसे पहले तो क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, इसको मैं कनेक्ट पे चलता हूँ। हालांकि कोई फायदा नहीं है, आप देख सकते हो टी टी चैनल करके कुछ भी डेटाबेस यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है हमारे इस कॉम्पास पे, ठीक है। लेकिन the moment अब मैं इसको रन करता हूँ, so three two one and boom guys, एक एरर है and that is true and true is not defined. All right guys, we have this true is not defined. And अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, it's a boolean value and आपको क्या करना है, सिंपली टी कैपिटल नहीं स्मॉल में करो, this is it, simple and boom guys. अब आप देख सकते हो connection successful. It means, it means कि गाइस हमने सिर्फ कनेक्शन सक्सेसफुल नहीं किया, हमने एक न्यू डेटाबेस Create की with the help of that database, हमने एक नया कलेक्शन Create किया playlist, and with the help of those playlist, not those playlist, that playlist, हमने उसकी मदद से एक न्यू डॉक्यूमेंट Create की जिसका नाम है ये, एंड हमने उसमें ये पहली डॉक्यूमेंट इंसर्ट करा ली। इतना सिंपल है। और ये सेव मतलब इंसर्ट हो गई है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हो, अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस यहाँ पे तो कुछ होगा नहीं। मुझे क्या करना पड़ेगा, वापस कनेक्ट, कनेक्ट, लोडिंग प्लगइन्स, ठीक है। आप देख सकते हो इनिशियलाइज हो चुका है। आप देख सकते हो गाइस मैंने ऑलरेडी अपने रिमोट एटलेस के साथ भी करा, मैं आगे आपको बताऊंगा, लेकिन अभी हम फिलहाल लोकल डेटाबेस से देख लेते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, लोकल होस्ट 27017। एंड आपको याद है जब मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था लोकल होस्ट 27017, ये, ये वही है। सो, अब मुझे क्या करना है कि जब मैंने इसको किया सिलेक्ट, तो आप देख सकते हो फिल इन कनेक्शन, इस पर क्लिक करना है, ये ऑटोमेटिक हो जाता है, कुछ नहीं करना, खाली उस पर क्लिक करना था। एंड अब आपको कनेक्ट पे क्लिक करना है। ये वाला जो पार्ट है उसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसको रखता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए T T channel, T T channel, T T channel. All right guys, यहाँ पे आप देख सकते हो टी टी चैनल, यहाँ पे भी आप देख सकते हो T T channel playlist, and ये जस्ट मैंने अभी जो ऐड किया and that is React front end 80 Thapa technical true and this is it guys. देखो कितना ईजी था ये, you know हमने कितनी easily with the help of Express हम यहाँ पे अपना डेटाबेस को स्टोर करवा रहे हैं अपने लोकल डेटाबेस पे, ठीक है। ऑलराइट गाइस, मैंने आपको कहा था ये सिंपलेस्ट फॉर्म था, लेकिन हम इसको और बेटर तरीके से कर सकते हैं। कल के दिन अगर कुछ एरर आ रहा हो, क्या ये प्रॉपरली स्टोर हुआ या नहीं, इंसर्ट हुआ या नहीं, वो सब अगर हमें पता लगाना हो तो इतना याद रखो कि ये जो डॉट सेव मेथड है ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होता है, ठीक है। एंड प्रॉमिस मतलब कुछ नहीं, वही आपका then and then catch वाला काम हो रहा है। लेकिन गाइस प्रॉमिस से बेटर है क्यों ना ये जो पार्ट है, ठीक है, ये जो रिएक्ट प्लेलिस्ट डॉट सेव जो मेथड है, हमने जब इस तरीके से कहा कि इस डॉक्यूमेंट को आप Create कीजिए एंड इसको इंसर्ट कीजिए, जो कि इंसर्ट कर चुका है, लेकिन बिहाइंड the scene guys ये एक एसिंक्रोनस वर्क हो रहा होता है, ठीक है। उसका मतलब ये कि गाइस ये थोड़ा समय लेता है इसको इंसर्ट करने में, ठीक है। तो उसी के लिए हम बोलते हैं ना, प्रॉमिस का काम भी तो वही था, मैंने आपको बताया था, वो थोड़ा समय लेता है बट आपको आपका रिजल्ट दे ही देता है। तो प्रॉमिस या एसिंक, ठीक है, तो प्रॉमिस को और बेटर करने के लिए we use the async await. तो देखो कैसे मैं क्या करता हूँ, ये जो भी डेटा हमें मिलने वाला है, क्योंकि हमें मालूम है कि ये एसिंक वर्क कर रहा है, तो ये थोड़ी देर के लिए रुकता है, तब जाके ये डेटा जो है वो हमारे डेटाबेस पे इंसर्ट होता है। तो मैं क्या करूँगा, जो थोड़ी देर के लिए हमें रुकना पड़ रहा था उसको मैं डायरेक्टली गाइस एसिंक अवेट में हम सिंपली अवेट, मतलब अब हम थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है, एंड जो भी डेटा हमें मिलेगा उसको मैं एज अ रिजल्ट में इसको इंसर्ट करके रख दूंगा। This is it. सो ये जो पार्ट है ये आपका एसिंक वर्क कर रहा होता है, ये बेसिकली प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होता है, लेकिन प्रॉमिस से बेटर होता है आपका एसिंक अवेट। तो हमने ये बोला ठीक है, जब मैं बोलूँगा कि मेरे इस डॉक्यूमेंट को आप करिए सेव इन the sense, इस डॉक्यूमेंट को करिए इंसर्ट, तो वो थोड़ा समय लेता है। तो वो जो थोड़ा समय ले रहा है हम तब तक वेट कर लेंगे। हमने कहा ठीक है आप समय ले लीजिए, हम वेट कर लेंगे, एंड जब वो वेट ओवर हो जाएगा, जब वो घड़ी आ जाएगी रिजल्ट की, तब हम उस रिजल्ट को इस कांस्टेंट वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। एंड अब मैं बहुत ईजिली उस रिजल्ट को यहाँ पे चेक कर सकता हूँ, अगर मैं सिंपली इस तरीके से रिजल्ट लिखता हूँ तो, ठीक है। एंड गाइस आपका ये जो अवेट है ये विदाउट एसिंक फंक्शन के अलावा काम नहीं करता है। सो मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने कोड लिखा है इसको एक फंक्शन के अंदर मैं ऐड कर देता हूँ, एसिंक फंक्शन के अंदर, ठीक है। And it's super duper easy. Const मैं लिख देता हूँ Create और डॉक्यूमेंट इक्वल टू, आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा इस तरीके से एसिंक स्पेस एंड then आपको guys parenthesis fat arrow function and this is it, ठीक है। अब ये जो कुछ भी मैंने लिखा इसको हटाओ, इसके अंदर आप गाइस यहाँ पे चल के पेस्ट कर दीजिए, ऑल राइट, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। इस तरीके से देखो गाइस अभी ये जो फंक्शन है इसको हमें कॉल तो करना पड़ेगा क्योंकि डिफाइन हम कर रहे हैं। तो यहाँ पे चलता हूँ, अब मैं इसको डिफाइन कर देता हूँ, दिस इज इट गाइस. देखो कितनी ईजिली हमारा ये काम हो गया, ठीक है। इसको एक स्टेप में और फर्दर लेके जाता हूँ। जब भी आप एसिंक अवेट के साथ वर्क करोगे so always try to use the try and then catch block, ठीक है। कॉपी ट्राई के अंदर इसको पेस्ट कर दीजिए, this is it. And the moment आप ट्राई का जो ये कर्ली ब्रेसेस खत्म होता है, गो विथ कैच, ठीक है। आपको ये कैच के अंदर जो हमें एरर मिल रहा होगा सिंपली उस एरर को भी हम यहाँ पे अब क्या कर सकते हैं गाइस, पास कर सकते हैं। दिस इज इट, इतनी इजीली। सो ये है आपका एक्चुअल तरीका, मॉडर्न तरीका, जहाँ पे you know अभी मैंने इससे पहले जो आपको दिखाया था सिंपली सेव लिख के इसको ऐड कर देना, वो भी आप कर सकते हो, लेकिन अब गाइस वो जमाना गया, ठीक है। अब सिंपली इस तरीके से you know promise से भी बेटर होता है आपका एसिंक फंक्शन। हम वेट कर लेंगे, जब भी रिजल्ट स्टोर हो जाएगा हम उसको कंसोल करवा देंगे एंड उसको गाइस ट्राई एंड कैच में यूज करेंगे ताकि इनकेस कुछ प्रॉब्लम हो रहा हो तो हम उसको कैच कर सके। सिंपल, कंट्रोल एस सेव। अभी मैं क्या करता हूँ, ऑलरेडी रिएक्ट तो है, मैं यहाँ पे चल के लिख देता हूँ इस तरीके से node JS and basically front नहीं है, ये आपका होता है बैक एंड, एक सेकेंड बैक की स्पेलिंग से लिखना है। एंड इसमें फिलहाल अभी मेरे 50 प्लस वीडियोस है। This is it, बाकी ये भी ट्रू है। अब मैं चलता हूँ यहाँ पे, ठीक है, इस जगह पे मैं चलता हूँ। अभी आप एक चीज़ देख सकते हो कि गाइस मुझे बाबा कनेक्शन को क्लोज करना पड़ रहा है, वो हम आगे देखेंगे। लेकिन अब अगर मैं रन करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए कनेक्शन सक्सेसफुल। ये जो डेटा है node जैसे ये गाइस वहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। एंड ये मुझे यहाँ पे इसलिए मिल रहा है क्योंकि नाउ मैंने ये बोला भाई आप सेव करिए, लेकिन आपको टाइम लगता है वो हमें मालूम है, आपको जितना भी टाइम लगता है हम उतना वेट कर लेंगे, लेकिन जैसे ही आपका काम हो गया उसका जो भी डेटा होगा आप यहाँ पे स्टोर कर दीजिए। एंड उसको मैं यहाँ पे इस तरीके से रिजल्ट करवा रहा हूँ। एंड the moment अगर मैं रिजल्ट करवा रहा हूँ तो मुझे कंसोल पे इस तरीके से दिख रहा है। एंड सेम यही डेटा अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस देखिए ये मेरा node जेएस यहाँ पे भी आ गया। तो कितनी ईजिली गाइस अब हम इंसर्ट कर सकते हैं, देखा। सो गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड रियली होप आपको वीडियो बहुत मजा आ रहा होगा क्योंकि हमने mongoose को पहले रिक्वायर किया, उसके बाद गाइस हमने कनेक्शन स्टैब्लिश की, कनेक्शन स्टैब्लिश करने के बाद हमने डेटाबेस भी Create किया। अगर वो डेटाबेस ऑलरेडी प्रेजेंट नहीं होता तो हम नया Create कर देते, मतलब ये नया Create करवा देता। अगर प्रेजेंट है तो उसी को ही ये ओवरराइड कर रहा होता, ठीक है, उसी में ही ऐड कर देता। उसके बाद गाइस हमने उस डेटाबेस के अंदर ऑब्वियसली कलेक्शंस होंगे, ठीक है, उस कलेक्शंस के अंदर डॉक्यूमेंट्स होंगे। तो वो जो डॉक्यूमेंट हम यूज़ करने वाले उसका स्ट्रक्चर क्या है भाई साहब, है कि नहीं। तो उसका स्ट्रक्चर को डिफाइन करने के लिए we have a schema. Schema का काम ही है हमारा जो डॉक्यूमेंट है उसके स्ट्रक्चर को डिफाइन करना, वो हमने कर दिया। Now with the help of schema अब हमें क्या करना है, डेटाबेस तो रेडी है लेकिन अब हमें कलेक्शन चाहिए। सो कलेक्शन हम with the help of model create कर सकते हैं and it should be in a singular form only. Behind the scene वो प्लूरल हो जाता, आप देख सकते हो यहाँ पे भी वो प्ले लिस्ट, अब पी भी कैपिटल है, सॉरी पी भी स्मॉल लेटर में है और ये यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एस आ गया, सिंगुलर फॉर्म में बन गया वो। यहाँ तो मैंने एस ऐड नहीं किया था, ये आपको ध्यान में रखना है। एंड it's a class, तो ये भी आपका कैपिटल होगा। यहाँ पे आपने क्या किया, कलेक्शन Create कर लिया। अब उस कलेक्शन के अंदर आपको ये डेटा ऐड करना है, डॉक्यूमेंट्स ऐड करने हैं। एंड हम इस तरीके से बहुत इजीली डॉक्यूमेंट्स ऐड कर सकते हैं। मैंने आपको पहले एक तरीका बताया था, सिंपली सिर्फ इतना लिखना था और इस सेव मेथड को कॉल करना था। बट मैंने आपको बताया कि उसको एक स्टेप ऑफ फर्दर ले जाना है जहां पे हमने एसिंक अवेट यूज़ की एंड उसको एक स्टेप ऑफ फर्दर ले जाके एरर हैंडलिंग भी कर दिया जहां पे ट्राई कैच मेथड भी हम यूज कर रहे हैं। सो I really hope guys आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। एंड गाइस मैं डायरेक्टली अभी से ही एसिंक अवेट ट्राई कैच सब कुछ ऐड कर दे रहा हूँ, क्योंकि गाइस हमने एडवांस JavaScript में ऑलरेडी ये async await try catch promises call back hell ये सब कुछ हमने समझ चुका है। अभी तक अगर आपने नहीं देखा वो सब वीडियोस को जरूर चेकआउट कीजिएगा गाइस, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड सिंपली हम यहाँ पे उस मेथड को कॉल कर रहे हैं, आई मीन उस फंक्शन को कॉल कर रहे थे। सो गाइस अब हम नेक्स्ट वीडियो में ये देखेंगे कि इस केस में क्या हो रहा है कि मैं सिर्फ एक डॉक्यूमेंट एट अ टाइम में इंसर्ट कर रहा हूँ।
यहाँ पे कल के दिन अगर मुझे 10 डॉक्यूमेंट एक साथ इंसर्ट करने रहे तो मैं क्या एक बार यहाँ पे node जेएस करके फिर मैं रिएक्ट करके वापस सेव, फिर मैं यहाँ पे लिख दूंगा MongoDB, फिर वापस से ऐसे नहीं कर सकता। मुझे दसों के दसों एक ही बार में मुझे चाहिए, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, मतलब मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स हम एट अ टाइम कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सो गाइस बताना चाहूँगा आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अपने सभी दोस्तों को, सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस Create करता रहता हूँ एंड मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप उसको मिस कीजिए। सो गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。